नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका shikshawise में। आज हम बात करेंगे Indian coast guard ship Kanaklata Barua के बारे में। दोस्तों देखिए, हाल ही में Indian coast guard ship Kanaklata Barua Indian coast guard में कमीशन की गई है। यह एक एफपीवी यानी कि फास्ट पेट्रोल वेसल है। Indian coast guard ship या ICGS Kanaklata Barua का नाम असम की एक young freedom fighter Kanaklata Barua के नाम पर रखा गया है, जो कि 1942 की क्विट इंडिया मूवमेंट में तिरंगे को फहराते हुए शहीद हो गई थी। तो चलिए पहले बात करते हैं इस शिप के बारे में और फिर कनकलता बरुआ के बारे में थोड़ी हिस्ट्री समझेंगे। जैसे कि आपको बताया था कि ICGS Kanaklata Barua एक फास्ट पेट्रोल वेसल है, जो कि Garden Reach Ship Builders and Engineers that is GRSE Limited जो कि एक डिफेंस सेक्टर अंडरटेकिंग है, के द्वारा बनाई गई है। यह अपनी एफपीवी सीरीज की पांचवी और आखिरी शिप है। यह शिप इनसे पहले की इनशोर पेट्रोल वेसल का अपग्रेडेड वर्जन है, जिसमें मॉडिफाइड हल है और इसकी उच्चतम रफ्तार 34 नॉट्स है। दोस्तों, एक नॉट तकरीबन तकरीबन 1.84 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होती है, जिसका मतलब है कि इसकी highest speed almost almost 60 kilometre per hour है। दोस्तों, ये सेम शिप जीआरएसई द्वारा इंडियन नेवी को भी दी गई है और इसी सीरीज की जो पहली चार शिप्स थी उनका नेम है ICGS Annie Besant, ICGS Kamala Devi और आईसीजीएस अमृत कौर। तो ये सभी पांचों शिप्स का नेम फ्रीडम फाइटर्स के नाम पर रखा गया है। दोस्तों, यह ship patrolling, marine time surveillance, anti poaching operations और सर्च एंड रेस्क्यू मिशंस में भी काम आ सकती है। इसकी लंबाई तकरीबन तकरीबन 50 मीटर और चौड़ाई 7.5 मीटर है। तो चलिए अब बात करते हैं कनकलता बरुआ के बारे में, जिनके नाम पर इस वेसल का नाम रखा गया है। तो दोस्तों, कनकलता बरुआ असम की एक यंग फ्रीडम फाइटर थी जो क्विट इंडिया मूवमेंट में तिरंगा फहराते हुए शहीद हो गई। उस समय उनकी आयु सत्रह, मात्र सत्रह वर्ष की थी। कनकलता बरुआ के माता-पिता की बचपन में ही मौत हो गई थी। उन्होंने पढ़ाई ज्यादा नहीं की, लेकिन देशभक्ति उनके अंदर कूट-कूट कर भरी हुई थी। इसी के चलते उन्होंने सिर्फ 17 साल में ही एक ऑर्गेनाइजेशन मृत्यु वाहिनी ज्वाइन की, जो कि एक तरह की फ्रीडम फाइटर्स की डेथ स्क्वाड थी।
दोस्तों, उस समय इसको ज्वाइन करने के लिए कम से कम उम्र 18 साल होती थी, लेकिन कनकलता में देश प्रेम का जज्बा इतना ज़्यादा था कि जिसको देखते हुए उन्हें सिर्फ़ 17 साल में ही मृत्यु वाहिनी ज्वाइन करने की इजाज़त मिल गई। तो हुआ ये कि 20 सितंबर 1942 को कनकलता बरुआ के मृत्यु वाहिनी ज्वाइन करने के मात्र दो दिन बाद ही मृत्यु वाहिनी ने गोपुर असम पुलिस स्टेशन के सामने एक मार्च निकाला, जिसमें वो तिरंगा फहराना चाहते थे। लेकिन उस समय के पुलिस इंचार्ज रेवती सोहन सोम ने उन्हें ये करने से रोका और जब ये ना रुके तो उसने इन निहत्थे लोगों पे गोली चला दी। कनकलता इस मार्च को तिरंगा हाथ में लेकर रीड कर रही थी और उन्हें ये गोली आकर लगी। इसके कारण कनकलता वहीं गिर पड़ी और उनकी मृत्यु हो गई। दोस्तों, लेकिन मरते मरते भी उन्होंने तिरंगा गिरने नहीं दिया और उसके बाद ये तिरंगा एक और वॉलंटियर मुकुंदा कोकोटी ने हाथ में ले लिया, लेकिन फिर उन्हें भी गोली लग गई और वे दोनों की मृत्यु हो गई। दोस्तों, इस तरह इन दोनों महान फ्रीडम फाइटर्स ने तिरंगे की शान के लिए अपनी जान दे दी। दोस्तों, Shiksha Wise हमारे देश के इन महान फ्रीडम फाइटर्स को सलाम करता है, जिनके कारण आज हम एक आज़ाद देश में सांस ले रहे हैं और हमें कभी भी इन महान स्वतंत्रता सेनानियों के निस्वार्थ त्याग को नहीं भूलना चाहिए। एक बार ज़रूर ज़रूर इनके बारे में सोचिए कि इन्होंने क्या क्या मुश्किलें सहते हुए हमारे देश को आज़ादी दिलाई। आज असम में इनके नाम पर काफ़ी स्कूल हैं और दो स्टैचू भी हैं। इनके नाम पर एक शिप पहले भी थी, जो कि सेम ही नेम से थी ICGS Kanaklata Barua, जो कि इस सीरीज़ से पहले की शिप थी, और वो उन्नीस सौ सत्तानवे 1997 में कमीशन की गई थी, लेकिन फिर 2017 में उसको डी कमीशन कर दिया। अपने 20 सालों की सर्विस में ICGS Kanaklata Barua ने कई सर्च एंड रेस्क्यू मिशन में हिस्सा लिया और इंडियन वाटर्स को सेफ़ गार्ड करते हुए कई फॉरेन वेसल्स को भी पकड़ा। इसके बाद 2018 में उसको डिसमेंटल कर दिया गया था। दोस्तों, उसके बाद फिर से उनके नाम पर यह अपग्रेडेड वर्जन कमीशन किया गया है। तो ये थी ICGS Kanaklata Barua, जो कि हाल ही में कमीशन की गई थी, उसके बारे में Shiksha Wise का लेक्चर। Thank you.